हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्पेशल kitchen 9 में। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपके सामने बहुत ही यूनिक फ़िश रेसिपी लेके आई हूँ। इससे पहले ना ही आपने कभी खाई होगी और ना कभी बनाई होगी। गर्मा गर्म fish fry किसे नहीं पसंद, लेकिन ये अगर आप कुछ कारण से ठंडे हो जाते हैं या फिर कोई कारण बच जाते हैं तो ये उसकी रेसिपी है दोस्तों। इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद आप हमेशा भुने हुए मछली को बचा कर रखेंगे और ये बचे हुए fish fry की रेसिपी आप ज़रूर बनाएँगे और सभी को एक बिल्कुल यूनिक और बिल्कुल अलग सी टेस्ट का अनुभव भी करवाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मेरे पास ये पाँच से छः मेरे फ़िश है। ये देखिए fish fry मैंने कर लिए थे। ये ये रेहू मछली है दोस्तों। आपके पास रेहू, कतला कोई भी मछली हो आप उससे बना सकते हैं बचे हुए मछली से। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने दो से तीन चम्मच सरसों के तेल लिए हैं। सरसों के तेल गर्म होने के बाद आप डाल दें एक चम्मच सरसों। ये काली सरसों का यूज किया है मैंने। इसे अच्छी तरह से पकने दें। सरसों तड़कने के बाद आप डालें इसमें तीन से चार तेज पत्ते। उसके बाद आप डालें तीन से चार चम्मच मैंने ये घिसे हुए अदरक का यूज किया है। घिसे हुए अदरक को डालें आप। इसे मैंने अच्छी तरह से कद्दूकस कर लिए थे और फिर मैंने डाले हैं दो प्याज। ये चार कोन आकार में मैंने प्याज काट लिए हैं। अब उसे डालें और उसको डालने के बाद ये मेरे तीन से चार मैंने लिए हैं हरी मिर्च और पाँच से छः मैंने लहसुन की कलियाँ अच्छे से कट्स कर लिए हैं। फिर मैं उसे डाल रही हूँ। और हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें और अगर ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो इसे लाइक भी ज़रूर करें और हमें आप बताएँ कि ये ऐसी आप रेसिपी क्या बनाते हैं। और फिर मैंने यूज किया है इसमें ये देखिए टमाटर है मेरे लाल वाले, ये दो से तीन टमाटर आप ले लें पाँच से छः पीस में। फिर आप उसे डालें और आप इसे अच्छी तरह से फिर से भूनें। इसे लगातार अच्छी तरह से आपको भूनना है दोस्तों। ये काफ़ी टेस्टी डिश बनती है। और हाँ दोस्तों, अगर आपको मछली करी की रेसिपी जाननी है तो भी हमें आप कमेंट्स ज़रूर करें और मसालेदार fish fry की रेसिपी भी जाननी है तो आप हमें कमेंट्स करें। मैं बिल्कुल ही यूनिक तरीके से आपको बताऊंगी। और फिर मैंने ऐड किया था इसमें नमक। मछली में मेरे ऑलरेडी नमक थे, इसीलिए मैंने मसाले के हिसाब से नमक ऐड किया है। और मैंने ऐड किया है फिर से एक चम्मच लाल मिर्च काश्मीरी वाली और ये एक चम्मच है मेरे, ये देखिए ये मैंने डाला है गरम मसाले। जी हाँ दोस्तों, इसमें मैंने गरम मसाले का यूज किया है। गरम मसाले से ये काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है मछली का और बिल्कुल ही यूनिक रेसिपी बनती है। ये देखिए इसे अच्छी तरह से आपको बिल्कुल फ्राई करने हैं जब तक ये लाल ना हो जाए। और लाल होने के बाद फिर जितने भी मेरे बचे वाले फ़िश है ये देखिए मैं सभी इसमें डाल रही हूँ। अगर आपके फ़िश ग्रेवी वाले भी बच जाते हैं तो ग्रेवी को हटा के सिर्फ फ़िश को आप डाल सकते हैं, ग्रेवी इसमें नहीं डालना है। और ये देखिए मेरे बचे हुए मसाले भी अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दिए हैं और इसे अच्छी तरह से मैं भून रही हूँ। ये देखिए आपको भी इसी तरह भूनना है। ये देखिए प्रेस कर करके ये सारे मछली को अच्छी तरह से तोड़ने हैं ताकि ये बिल्कुल भी क्रिस्पी हो जाए और अच्छी तरह से पक जाए, क्योंकि ये ठंडे मछली में थोड़े सिकुड़न आ जाते हैं, इसी कारण मैं इसे अच्छी तरह से पका लेती हूँ। ये देखिए fish fry की रेसिपी हमारी तैयार हो चुकी है। ये जो कांटे हैं ये आप अलग से इसे हटा लें। तो कैसी लगी आज की हमारी ये fish fry की रेसिपी, ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.